हेलो एवरीवन, मैं हूं प्रतिभा, आपकी Physiotherapist. आज के इस वीडियो में आप जानेंगे कि हाथ की सूजन को कम करने के लिए क्रेप बैंडेज यानी कि गरम पट्टी को कैसे बांधना चाहिए। गरम पट्टी को बांधने से पहले ज़रूरी है कि इसकी इलास्टिसिटी को इस तरह से थोड़ा खींचकर पहले चेक कर लें।
इसमें थोड़ा खिंचाव होना चाहिए तभी इसको बांधना इफ़ेक्टिव होता है। अदरवाइज़ अगर बैंडेज काफ़ी पुरानी है और वो इस तरह से खिंच नहीं पा रही है तो फिर इसका इस्तेमाल करना बेकार है।
क्योंकि हाथ में जो फ्लूइड जमा है जिसकी वजह से आपको स्वेलिंग है, उस फ्लूइड को ड्रेन आउट करने के लिए बैंडेज में थोड़ा प्रेशर होना चाहिए।
चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बैंडेज के एक सिरे को हथेली पर एक बार इस तरह से लपेटिए। यहाँ पर एक दो बार लपेटना ही काफ़ी है। अगर ज़्यादा करेंगे तो ये हिस्सा ज़्यादा मोटा हो जाएगा और फिर जिससे अंगूठे और पहली उंगली के बीच में मूवमेंट ठीक से नहीं हो पाएगा। रैप करते समय ध्यान दें कि कहीं से ये मुड़े ना, कोई क्रीज ना पड़े। अगर पड़ता है तो उसे हाथ से ठीक करते जाएं। अब दूसरी बार में इसे इस तरीके से लपेटिए और फिर से अंगूठे और उंगली के बीच से लेकर जाइए और क्रॉस करते हुए रैप करिए। इसमें आपको क्रिस क्रॉस पैटर्न को ही फॉलो करते हुए बैंडेज को इस तरीके से पूरा लपेटना है। अगर इस तरह के पैटर्न से आप इसको बांधेंगे तो फ्लूइड पर हर तरफ से बराबर प्रेशर पड़ेगा और फिर स्वेलिंग भी जल्दी कम होगी। बैंडेज बांधने के बाद ध्यान दें कि बैंडेज ज़्यादा टाइट ना हो। अगर ज़्यादा टाइट होगी तो उंगलियों में झंझनाहट और सुन्नपन की शिकायत हो सकती है, इसलिए ठीक-ठीक प्रेशर के साथ बैंडेज को बांधें। इसके अलावा ध्यान दें कि नाखून और उंगलियों का कलर सफ़ेद और नीला ना पड़े और टेम्परेचर भी नॉर्मल रहे। अब बांधने के बाद एंड पोर्शन को क्लिप की हेल्प से सिक्योर कर देना है ताकि वो खुले ना। अभी फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर पसंद आई है तो लाइक बटन दबाएं और दूसरों को शेयर करें। साथ ही चैनल को subscribe करके बेल आइकन को भी क्लिक करें। Thank you.